हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है हमारे YouTube channel R K I T I में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे induction motor के पार्ट फोर के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं, nimi asingmant का जितना भी क्वेश्चन है उसका हम इस सीरीज के माध्यम से प्रैक्टिस करवा रहे हैं। तो पार्ट थ्री तक हम induction motor का सभी क्वेश्चन करा दिए हैं। आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे पार्ट फोर के बारे में। दोस्तों, पार्ट फोर जैसे कंप्लीट होगा तो induction motor का जितना भी चैप्टर से क्वेश्चन लिए गए थे nimi QUETION BANK में, वह सभी कंप्लीट हो जाएँगे। तो इससे पहले पार्ट थ्री तक नहीं देखे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर चैनल पे विजिट करके प्लेलिस्ट में जाके जरूर देख लीजिएगा। चलिए बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए क्वेश्चन एक सौ इक्यानवे से है, एक सौ नब्बे तक हम करवा दिए हैं। गति नियंत्रण की कौन सी विधि केवल तीन कला की स्लिप रिंग induction motor के लिए आरोपित है? दोस्तों अगर पार्ट आप थ्री देखे होंगे तो यह क्वेश्चन रिपीटेड है, उसमें भी इसी प्रकार पूछा गया था। तो देखिए स्लिप रिंग induction motor के लिए मेनली हम रोटर रियोस्टेट स्पीड कंट्रोल विधि का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। रोटर रियोस्टेट स्पीड कंट्रोल जो होता है तीन कला स्लिप रिंग induction motor के लिए आरोपित किया जाता है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वाइंडिंग का नाम क्या है? दोस्तों यह वाइंडिंग दिखाया गया है, इसका नाम क्या है? तिरछी वाइंडिंग है, स्क्रीनिंग वाइंडिंग है, जटिल कुंडलन वाइंडिंग है या हीरा कुंडल वाइंडिंग है? तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। यह स्क्रू वाइंडिंग दिखाया गया है। ठीक है, यह जो वाइंडिंग दिखाया गया है यह स्क्रू वाइंडिंग दिखाया गया है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तीन कला मोटर वाइंडिंग का नाम क्या है? यदि कुंडली पिच पोल पिच से, पोल पिच से क्या है, पोल पिच से कम है। तो देखिए पोल पिच से अगर कम है तो यह जो वाइंडिंग होती है शॉर्ट पिच वाइंडिंग कहलाती है। दोस्तों जो पोल पिच से बराबर होती है तो यह फुल पिच वाइंडिंग कहलाती है। पोल पिच जो होता है अधिक होता है तो ओवर पिच वाइंडिंग होती है। ठीक है, और इस प्रश्न में जो पूछा गया है वाइंडिंग का नाम क्या है यदि कुंडली पिच पोल पिच से कम है, तो यहाँ पे जो कुंडली पिच थी यानी कॉइल पिच पोल पिच से कम है। ठीक है, पोल पिच से कम है तो क्या हो जाएगा, शॉर्ट पिच वाइंडिंग, इसे शॉर्ट कोडेड वाइंडिंग भी कहते हैं। ठीक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों, तीन कला संकेंद्रिक वाइंडिंग का अवगुण कौन सा है? तो मेनली जो अवगुण होता है, अ, कंसेंट्रिक वाइंडिंग का, एक क्या होता है, एक स्टेप्ड फार्मर इज रिक्वायर्ड, मतलब एक स्टेप्ड फार्मर की आवश्यकता होती है। मेनली यह अवगुण होता है कंसेंट्रिक वाइंडिंग की। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। प्रश्न अगला है, Three phase motor winding के लिए प्रयुक्त आरेख का नाम क्या है? दोस्तों यह आरेख दिखाया गया है, तो इस आरेख का नाम क्या है? तो यह जो आरेख दिखाया है दोस्तों, यह आपका है रिंग डायग्राम, मतलब अंगूठी का आरेख दिखाया गया है, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तीन कला छत्तीस स्लॉट बारह कॉइल चार पोल स्टेटर वाइंडिंग के लिए स्लॉट के संदर्भ में कला विस्थापन की गणना करें। तो दोस्तों यहाँ पे जो कला विस्थापन की गणना करना है, है ना, कला विस्थापन की गणना करना है। देखिए जो डिस्प्लेसमेंट होता है वह 120 डिग्री होता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, 120 डिग्री हो जाएगा। तो 120 डिग्री बटा डिग्री पर स्लॉट, पर स्लॉट से हम भाग कर देंगे। तो डिग्री पर स्लॉट कैसे निकालेंगे, देखिए जो होता है इसका डिग्री 180 इलेक्ट्रिकल होता है। तो 180 इलेक्ट्रिकल में क्या करेंगे, पी से यानी पोल से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो पोल कितना दिया है, चार दिया है, तो चार से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ चौके अठारह चौक बहत्तर, सात सौ बीस हो जाएगा डिग्री। तो दोस्तों जो 720 डिग्री है उसमें क्या करेंगे, हम 36 से भाग देंगे, स्लॉट से भाग कर देंगे। तो 720 डिग्री में जब 36 से भाग करेंगे तो आपका आ जाएगा 20 डिग्री। तो 20 डिग्री फाइनली आ गया। तो 20 डिग्री में 120 में 20 डिग्री से भाग कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 6 स्लॉट आ जाएगा, ठीक है। तो यही आप पूछ रहा है फेज डिस्प्लेसमेंट जो होगा कितना हो जाएगा, सिक्स स्लॉट हो जाएगा। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, सिक्स स्लॉट। तो इस प्रकार आर वाई बी में देखेंगे तो इसमें वन हो जाएगा, इसमें वन प्लस सिक्स बराबर सेवन हो जाएगा, इसमें one plus seven six plus seven बराबर थर्टीन हो जाएगा, ठीक है। फेज डिस्प्लेसमेंट इस प्रकार हो जाएगा, वन सेवन थर्टीन हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, सिक्स स्लॉट्स हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कॉयल पर पोल पर कला की संख्या वाले एसी मोटर वाइंडिंग किस प्रकार के अलग-अलग स्लॉट में व्यवस्थित होते हैं? तो अलग-अलग किस स्लॉट में व्यवस्थित होते हैं? तो दोस्तों मेनली जो डिस्ट्रीब्यूटेड वाइंडिंग होती है, वितरित वाइंडिंग होती है, उसमें संख्या वाले एसी मोटर वाइंडिंग जो होते हैं अलग-अलग स्लॉट में व्यवस्थित होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है।
वाइंडिंग के किस प्रकार के परीक्षण का चित्रण किया गया है? दोस्तों, यह जो चित्रण दिखाया गया है, किस वाइंडिंग का चित्रण दिखाया गया है? तो यह रेजिस्टेंस टेस्ट का दिखाया गया है, ठीक है। यह प्रतिरोध परीक्षण का दिखाया गया है चित्र। राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। प्रश्न अगला है, स्टार्टिंग में रोटर सर्किट में बाहरी प्रतिरोध को तीन phase slip ring induction motor starter के माध्यम से क्यों शामिल किया गया है? पहला, उच्च रनिंग बलाघूर्ण पाने के लिए, उच्च प्रारंभिक बलाघूर्ण प्राप्त करने के लिए, या लोड करंट को कम करने के लिए, या शुरू करने में उच्च वृद्धि की गति प्राप्त करने के लिए। तो दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा, उच्च प्रारंभिक बलाघूर्ण प्राप्त करने के लिए स्टार्टिंग में three phase slip ring induction motor का माध्यम से शामिल किया जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यदि स्लिप रिंग induction motor में रोटर वाइंडिंग खुले परिपथ में स्टार्टिंग की स्टार्टिंग किया जाता है तो मोटर का क्या प्रभाव होता है? तो, तो मोटर पे दोस्तों क्या प्रभाव होगा? यदि स्लिप रिंग induction motor में रोटर वाइंडिंग खुले परिपथ में स्टार्टिंग किया जाता है तो मोटर पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, क्या प्रभाव पड़ेगा? बिल्कुल मोटर चलेगी नहीं। यदि induction motor में रोटर वाइंडिंग खुले परिपथ में स्टार्ट किया जाएगा तो विल नॉट रन, मोटर नहीं चलेगी। ठीक है दोस्तों, राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, मोटर चलेगी ही नहीं। अगला प्रश्न है, यदि एक कला चलने के दौरान विफल हो जाता है तो तीन कला प्रेरण मोटर का क्या होता है? दोस्तों यदि एक कला यानी कि what happen to a three phase induction motor if one phase fail, करने का मतलब है एक फेज फेल हो जाता है तो तीन कला मोटर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? पहला, मोटर सामान्य रूप से चलती रहेगी, मोटर तुरंत बंद हो जाएगी, मोटर धीरे धीरे चलती है आखिरकार जल जाती है, मोटर अनियमित गति से चलती है। तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा, motor run slowly finally it's burn. क्या करेगी? मोटर चलेगी जरूर धीरे धीरे, बाद में जल जाएगी। अगर आर वाई बी है तो एक फेज डिस्कनेक्ट हो जाता है तो मोटर स्लो चलेगी, धीरे धीरे चलेगी और फाइनली में बर्न हो जाएगी, जल जाएगी। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। प्रश्न अगला है, लोड के साथ चलने के दौरान एक कला कट ऑफ होने पर तीन कला induction motor पर क्या प्रभाव पड़ता है? दोस्तों what is the effect of three phase induction motor if one phase is cut off during running with load, यानी कि आर वाई बी पे चल रही है तीनों फेज पे, तो लोड पे चल रही है तो एक फेज कट जाता है तो क्या प्रभाव पड़ेगा? मोटर एक बार में रुक जाती है, मोटर सामान्य रूप से चलेगी, मोटर धीमी गति के साथ गुनगुने शोर के साथ चलेगी, या चौथा है मोटर धीमी गति से चल चलेगी लेकिन थोड़ी देर में वाइंडिंग जल जाएगी। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। इससे जस्ट ऊपर वाला जो क्वेश्चन देखे थे सिमिलर क्वेश्चन ये भी है। क्या करेगी, मोटर स्लो चलेगी और धीरे धीरे चलती रहेगी, उसके बाद जल जाएगी। ठीक है, तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एकल कलाबद्ध प्रिवेंटर के साथ स्टार्टर चालू नहीं होने पर क्या दोष होता है? तो दोस्तों what is the defect it if starter with single phase preventer does not switch on, यानी एकल कलाबद्ध प्रिवेंटर के साथ स्टार्टर चालू नहीं होने पर क्या दोष होता है? तो इम्प्रॉपर फेज सीक्वेंस होता है, फ्लक्चुएशन इन लाइन वोल्टेज होता है, लूज कनेक्शन इन सप्लाई होता है, wrong terminal connection in motor होता है। तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, improper phase sequence. Improper phase sequence होने से प्रिवेंटर के साथ स्टार्टर चालू नहीं होने हो पाता है। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, लोड होने पर AC three phase induction motor में कम गति पर चलने में दोष क्या है? तो लोड होने पर three phase induction motor में कम गति पर चलने पर दोष क्या होता है? गलत मोटर कनेक्शन, गलत स्टार्टर कनेक्शन, या रोटर वाइंडिंग में खुला सर्किट, या स्टेटर वाइंडिंग में आंशिक रूप से लघुपतन। तो दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, जो पार्टिकली यानी स्टेटर वाइंडिंग में आंशिक रूप से शॉर्ट सर्किट होने पर मोटर स्लो चलती है। ठीक है, तो राइट आंसर ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन सी दोष स्थिति में थर्मल अतिभार रिले एसी प्रेरण मोटर की रक्षा करता है? यानी which fault condition thermal overload relay protection AC induction motor. तो जो ओवर करंट होता है, अति धारा होता है, उसमें जो ओवरलोड रिले होता है वह प्रोटेक्शन देता है। इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, यदि तीन कला induction motor की रोटर सिंक्रोनस गति को प्राप्त कर लेती है तो रोटर पर क्या प्रभाव होता है? रोटर स्पीड रिड्यूस या rotor speed increase, rotor speed remain same, rotor bar get damage. तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, रोटर बार गेट डैमेज, यानी रोटर बार क्षतिग्रस्त हो जाएगा या जाता है यदि रोटर जो होती है induction motor की जो रोटर सिंक्रोनस गति को प्राप्त कर लेती है तो डैमेज हो जाता है, आपका रोटर बार डैमेज हो जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, induction motor के रोटर में खुले सर्किट का क्या प्रभाव होता है? दोस्तों जो induction motor होता है उसमें रोटर में खुले सर्किट का क्या प्रभाव पड़ता है? तो देखिए, खुले जो सर्किट होता है उसका जो मोटर बहुत कम गति से चलती है। अगर खुला हो जाता है रोटर तो motor runs with very slow speed, खुला होने पे बहुत कम गति से मोटर चलेगी। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मोटर के कुछ समय चलने के बाद फ्यूज के लगातार उड़ने का क्या कारण हो सकता है? तो दोस्तों मेनली जो मोटर के कुछ समय चलने के बाद जो फ्यूज उड़ जाता है या जल जाता है लगातार उड़ने के पास मेन होता है उसका वाइंडिंग में खराब इंसुलेशन, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी इंसुलेशन जो है खराब होगा वाइंडिंग का, इसलिए फ्यूज उड़ जाता है, जल जाता है, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तीन कला प्रेरण मोटर का क्या होता है अगर एक कला शुरू होने के दौरान विफल हो जाता है? यानी what happen to a three phase induction motor if one phase fails during starting, मतलब स्टार्टिंग के समय ही एक फेज आर वाई बी में से एक फेज डिस्कनेक्ट हो जाता है तो क्या कारण हो सकता है? तो मेनली जो कारण हो सकता है दोस्तों वह मोटर चलती है और तुरंत रुक जाती है, यानी motor runs and stop immediately. Right answer option A हो जाएगा इसका। यानी जो तीन कला प्रेरण मोटर का अगर एक कला शुरू होने के दौरान विफल हो जाता है तो motor runs and stop immediately, motor चलेगी लेकिन इमीडिएटली रुक जाएगी, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, three phase motor starter का सिंगल फेज प्रिवेंटर के साथ बार बार ट्रिप का कारण कौन सा है? तो बार बार जो ट्रिप का कारण होता है incorrect setting of O L R. जो ओ एल आर होता है ओवरलोड रेजिस्टेंस की गलत सेटिंग के दौरान जो होता है सिंगल फेज प्रिवेंटर के साथ बार ट्रिप के कारण होता है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। प्रश्न अगला है, तीन कला मोटर स्टेटर वाइंडिंग में आंतरिक ग्राउलर परीक्षण करते समय हेक्सा ब्लेड रखकर लघु पतित कुंडली दोष का क्या प्रदर्शित करता है?
तो दोस्तों मेनली जो क्या प्रदर्शित करता है वह हेक्सा ब्लेड का तेजी से कंपन करना। ठीक है, इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये जो three phase three phase induction motor का induction motor का जो nimi QUETION BANK में जितना भी क्वेश्चन था उसका हम प्रैक्टिस करवा दिए हैं। ठीक है, तो nimi assignment का अगला जो चैप्टर होने वाला है उसमें जल्द ही उसका भी प्रैक्टिस करवाएंगे। तो हमारे चैनल से नहीं जुड़े अभी तक तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अपने सारे फ्रेंड सर्किल में फॉरवर्ड कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।